नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं यो स्टॉक्स। मैं हूं आपके साथ प्रशांत पांडे और मेरे साथ है मेरी सहयोगी कविता। और वो कहते हैं ना कि बाजार को इस समय कविता रीड कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता जा रहा है। हमें एक दिन बाजार एकदम गोते लगाता नजर आता है, अगले दिन ऐसी उछाल देता है जिसकी उम्मीद नहीं की जाती है, और फिर बाजार में एक गिरावट का दौर बनता है। तो अगर हम बाजार को देखें तो उस पर तो हम चर्चा करेंगे ही, लेकिन आपको बता दें कि आपको इस शो में, चूंकि ये आम दर्शकों का शो है, आम निवेशकों का शो है, तो आपको अपने सवाल हम तक पहुंचाने हैं। बाजार पर भी हम राय लेंगे, लेकिन सबसे वो तरीके जान लीजिए जिसके जरिए आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। जी हाँ, कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसान सा तरीका है। आपको हमारे सोशल मीडिया पेजेस पर जाना है, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यहां तक कि यूट्यूब, कहीं पे भी आप अपने सवाल पोस्ट करेंगे, उन सवालों को हम अपनी चर्चा में शामिल करेंगे। Experts के जरिए से आपको बेहतर गाइड किया जाएगा। यही नहीं, अगर आप व्हाट्सएप के जरिए भी अपना सवाल हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप स्क्रीन के एक हिस्से में ऊपर में आप देख रहे हो एक नंबर, इस नंबर पर आप अपना सवाल व्हाट्सएप कर सकते हैं। याद रखिए, जब भी आप अपना सवाल पोस्ट कीजिए, अपना और अपने शहर का नाम जरूर लिखिए। और जरा बाजार को देखिए, जी हाँ, बाईस हजार के नीचे इस वक्त nifty. वहीं बात करें बैंक nifty की, तो यहां पर भी दबाव लगातार बरकरार, छियालीस हजार तीन सौ के करीब यहां पर कारोबार करता हुआ। आज जो दबाव है, अगर हम चूंकि दबाव भरे बाजार में है, तो ये दबाव आ कहां से रहा है? ओएमसी से बहुत दबाव नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं बीपीसीएल इस वक्त लगभग छह फीसदी यहां पर गिरावट नजर आ रही है। बड़े स्टॉक्स में कोल इंडिया देखिए चार परसेंट की गिरावट यहां पर। एनटीपीसी में भी आज एक बार फिर से गिरावट है। कल बाजार चल रहा था उसके बावजूद एनटीपीसी में गिरावट नजर आ रही थी। ओएनजीसी, जैसे मैंने कहा, ऑयल मार्केटिंग कंपनियों पर प्रेशर बन रहा है, और ये प्रेशर इसलिए बन रहा है जिस तरह से जो पेट्रोल डीजल प्राइसेस में कटौती हुई है उसका असर हम ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के शेयरों पर साफ तौर पर देख सकते हैं। सरकारी शेयर भी जो हैं वो आज दबाव में नजर आ रहे हैं। कल जिन शेयरों ने जबरदस्त उछाल दिखाया था वो शेयर आज दबाव में साफ तौर पर नजर आ रहे हैं। आप देखिए ITI, RITES, BHEL, BEL, REC, ये सभी स्टॉक्स जो हैं वो इस वक्त दबाव भरे बाजार में कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आज हम देखें बजाज और बजाज फिनसर्व, जिन्हें बजाज ट्विंस के नाम से जाना जाता है, यहां पर से अच्छे संकेत नजर आ रहे हैं। कमजोर बाजार में भी बजाज फिनसर्व और बजाज फाइनेंस में आपको अच्छा मोमेंटम नजर आता हुआ। वैसे यूपीएल में भी तेजी है, भारती एयरटेल में भी तेजी है, लेकिन एडवांस डिक्लाइन रेशियो को आपके सामने लाते हैं। तो इस वक्त एडवांसेस की संख्या यानी हरे निशान में कारोबार करने वाले शेयरों की संख्या 671 है। तो 1630 ऐसे स्टॉक्स हैं जिन पर लाल रंग हावी है, यानी कि इन पर दबाव बरकरार है। चलिए इसी के साथ अब चर्चा में शामिल करते हैं अपने दो खास Experts को। हमारे साथ हैं विवेक करवा साहब वृद्धि इन्वेस्टमेंट से और अंशुल जैन साहब लक्ष्मी श्री इन्वेस्टमेंट से। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। अंशुल जी, आपके पास मैं आना चाहूंगा। सबसे पहले, बाजार एक दिन गोते लगाता है, अगले दिन ऐसे हाई इसको टच करता है कि लगता ही नहीं है कि ये कल का ही बाजार था, और फिर आज जब बाजार जिस तरह का रंग दिखाता है, जिस तरह से आज भी दबाव हावी होता है, ये बाजार में निवेशक भी परेशान हैं और यहां पर रणनीति बहुत मायने रखती है। तो जरा बताइए, इंडेक्स पर में क्या करना चाहिए या स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन पे ही टिके रहना होगा?
नमस्कार प्रशांत जी, नमस्कार कविता जी, नमस्कार विवेक जी। प्रशांत जी देखिए, कल का जो बाउंस आया था वो बहुत बाउंस, क्योंकि अगर आप केवल लेकिन इंटरनल मार्केट अगर देखेंगे तो आपको क्लियर होगा कि कल बाउंस क्यों आया। अगर फाइव डे एडवांस डिक्लाइन देखें तो
अंशुल जी, माफी चाहूंगा, आपके नेटवर्क में कुछ समस्या है जिसकी वजह से आपकी आवाज ठीक से नहीं आ पा रही है, तो मैं इसी सवाल के साथ विवेक के पास जाना चाहूंगा। विवेक, का आपका नजरिया मौजूदा मार्केट में क्या है?
प्रशांत, गुड मॉर्निंग। अंशुल जी, जल्दी आ रहा हूं मैं वाराणसी, तो आपसे मिलूंगा उधर। अब देखिए, मुझे लग रहा है कि बाजार यहाँ से आपको वॉलेटाइल ही दिखेगा आगे चल के भी। ये मैं बहुत मतलब पिछले दो महीने से कह रहा था कि वैल्यूएशंस स्मॉल कैप्स में बहुत ज्यादा है और बाजार को देखो, जब करेक्शन देना रहता है तो कोई ना कोई तौर तरीका मिल ही जाता है। तो इस बार सेबी के स्टेटमेंट से बाजार में एक स्मॉल कैप्स में करेक्शन आ गया। अब मुझे लग रहा है कि आगे चल के यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी धीरे धीरे देखने को मिलेगी। कई स्टॉक्स मतलब ऊपर के स्तरों से ऑलमोस्ट 20-25% करेक्शन हो चुके हैं, तो कुछ कुछ पॉकेट्स में अभी भी फ्रॉथ है। तो आप समझ लीजिए कि अब आपको बहुत स्टॉक स्पेसिफिक और सेक्टर स्पेसिफिक रहना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि जैसे जैसे हम लोग इलेक्शन क्रॉस करेंगे, ये बाजार वापस आपको एक स्ट्रेंथ देखने को मिलेगा बाजार में। तो मैं तो लॉन्ग टर्म के लिए बुलिश ही हूँ, काफी बुलिश हूँ इनफैक्ट। और जिस हिसाब से ओपिनियन पोल्स वगैरह आ रहे हैं वो देख के वो लग रहा है कि बाजार यहाँ से स्ट्रॉन्ग करेगा। तो अगर डिप मिलता है कोई भी वॉलेटिलिटी में तो आपको वो उपयोग करना चाहिए फ्रेश खरीदारी करने के लिए। तो overall bullish with short term volatility.
तो यहाँ पर छोटे नज़रिए में अगर आपका है तो उतार चढ़ाव थोड़ा सा झेलना पड़ेगा, लेकिन लंबा नज़रिया काफ़ी अच्छा है और काफ़ी इंटैक्ट भी है। इनफैक्ट जो कमज़ोरी और गिरावट दिखाई दे रही है उसको आप लंबी अवधि के लिए ख़रीदारी का इस्तेमाल करें। लेकिन कहाँ करेंगे आप ये ख़रीदारी, इसी को लेकर हमारे शो में आज ये फोकस रहने वाला है, जहाँ पे हम दर्शकों के सवालों के जवाब दे रहे हैं। तमाम दर्शक जो हमें इस वक्त देख रहे हैं, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो फटाफट कमेंट बॉक्स पे अपने सवाल डाल दीजिए, क्योंकि आपके सवालों को हमारे मेहमानों के सामने हम रखेंगे और आपको आपके स्टॉक पर सलाह भी दिलवाएंगे। फोन लाइन पर हमारे साथ असम से राहुल जुड़े हुए हैं फिलहाल। राहुल नमस्कार, गुड मॉर्निंग,
जी गुड मॉर्निंग मैडम।
बताइए।
मैडम मेरा एचपीसी का शेयर है जो मैंने तैंतीस के भाव में लिया था, तो उस हाँ एनएचपीसी एनएचपीसी तो उसमें मैं रुकना चाहता हूँ दस पंद्रह साल के लिए, क्या ये ठीक होगा ये?
एनएचपीसी, ओके, आपने किस भाव पे लिया है?
थर्टी थ्री, तैंतीस रुपये।
थर्टी थ्री के भाव पर आपने ले रखा है और 10-15 साल का नज़रिया है इसमें।
जी जी जी।
इंटरेस्टिंग। चलिए, आपको बाजार के उतार चढ़ाव में डर नहीं लगता? आपने तो खैर बहुत अच्छी रेट पे लिया हुआ है, बट 10-15 साल ये काफ़ी बेहतरीन नज़रिया है और आपके पेशेंस की दाद देनी पड़ेगी मुझे। और विवेक, आप ही के पास आऊंगी इनके सवाल को लेकर। देखिए, बहुत कम ऐसे निवेशक होते हैं विवेक जो कि इतना होल्ड कर पाने का मादा रखते हैं, क्योंकि बाजार का उतार चढ़ाव झेलना आसान नहीं है। बहुतों की रातों की नींद उड़ जाती है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है जब बाजार में गिरावट आती है। लेकिन इन्होंने एनएचपीसी देखिए 33 के भाव पर लिया हुआ है, मुनाफा भी है और 10 साल देना चाहते हैं इसको।
तो देखिए, अगर आप 10-15 साल के लिए कोई स्टॉक लेते हो तो पहले आपको ये सलाह रहेगी कि हर एटलीस्ट छह महीने में, तीन महीना तो बहुत शॉर्ट टर्म हो जाता है, आ, हर छह महीने में उसको आप ट्रैक करिएगा, पहली चीज। अब दूसरी चीज ये है, देखिए पावर सेक्टर पे मैं बहुत बुलिश हूँ। मैंने ये कई बार कहा है कि अगले सात से लेकर दस साल के अंदर जो ऊर्जा खपत है देश में, ये आपको दुगनी होती हुई दिखेगी। तो अगर दुगनी होती दिखती है तो मुझे लगता है कि जो बाकी पावर, अब आगे चल के आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जैसे है, मतलब इलेक्ट्रिक पावर है या फिर हाइड्रोजन है, ये सब में आपको बहुत हलचल देखने को मिलेगी। तो अगर सही में पावर में रहना है तो मेरी ये सलाह रहेगी एनएचपीसी से आप शिफ्ट होके एनटीपीसी जैसा शेयर ले लो दस पंद्रह साल के लिए और उसको फिर रिव्यू करते रहना। तो एनएचपीसी भी अच्छा करेगा यहाँ से, ये मैं मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कि शेयर अच्छा नहीं है या फिर बढ़ेगा नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि आप अगर कंपैरेटिव करो, तुलना करो दोनों में, तो एनटीपीसी मुझे बहुत स्ट्रांग लगता है एब्सोल्यूट लॉन्ग टर्म के लिए दस पंद्रह साल के लिए। और यहाँ पे आपको हो सकता है कि ज्यादा पैसा बनेगा एनएचपीसी से।
तो ये आपको बेहतर राय एनटीपीसी ज़्यादा बेहतर लगता है। उम्मीद करते हैं कि आपकी शंका का समाधान हुआ होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। प्रदीप कुमार पटना बिहार से हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। प्रदीप जी नमस्कार, पूछिए क्या जानना चाहते हैं?
जी जी। ये सर मैं एसबीआई का शेयर लिया हूँ तैंतीस पीस।
ठीक है, आ, कितने पे लिया आपने एसबीआई का?
अगर फाइव नाइन सेवन पर।
597 पे, ठीक है,
प्रश्न और है कि आगे मतलब कि मैं छह महीना के लिए किस मतलब सेक्टर में इन्वेस्ट करूँ, कोई एक स्टॉक का बढ़िया नाम।
ठीक है, ठीक है। दूसरा मैं ये जानना चाहता हूँ, कोई और भी सवाल था आपका, क्योंकि हमारे पास आपके टेक्समाको रेल और इरकॉन पे भी।
हाँ सर वो मैंने मतलब कि निकाल दिया है सर, इसलिए सवाल को नहीं।
अच्छा ठीक है, ठीक है, तो सवाल इन्होंने बदला है, बाकी से एग्जिट हो चुके हैं। एसबीआई पाँच सौ संतानवे रुपए के भाव पे प्रदीप जी ने खरीदा हुआ है, भाव से ऊपर है ये स्टॉक का इनके। और चलिए, लेकिन प्रदीप ये भी जानना चाहते हैं कि क्या अब जिस तरह का इसमें प्रदर्शन रहा है, क्या वो मुनाफा बांधकर कहीं और इस पैसे को लगा सकते हैं? अंशुल जी जरा बेहतर राय दीजिए प्रदीप जी को।
प्रशांत जी, पहले तो मैं क्षमा चाहूँगा इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए। nifty से शुरू करूंगा प्रशांत जी। देखिए, इंटरनल्स ऑफ द मार्केट अगर देखेंगे तो कल का बाउंस काफी ऑब्वियस था, क्योंकि फाइव डे एडवांस डिक्लाइन देखें तो 1260 स्टॉक डिक्लाइन में थे फाइव डेज के, और 87% stocks in the entire NSE ऐसे थे जिनकी आरएसआई ओवरसोल्ड थी। तो 87% स्टॉक अगर ओवरसोल्ड है तो बट ऑब्वियस है एक से दो दिन की बाउंस आनी चाहिए थी, जो कल ही फिजल आउट होती हुई दिखी है लास्ट में और आज के सेशन में। तो मार्केट थोड़ा सा इस समय कमजोर लग रहा है। और मंडे ट्यूसडे दोनों दिन जब मैं ET Now पे था तब मैंने कहा था कि nifty सेलेक्ट मिड कैप जो ट्रेड होता है फ्यूचर्स में 11,000, 11,100 नहीं निकाल रहा है। गलती से अगर दस छः सौ पचास टूट गया तो मेजर लिक्विडेशन आएगा। वो मेजर लिक्विडेशन में 3 से 4 दिन में मान रहा था, लेकिन वो एक ही दिन में काम करके खत्म कर दिया है। तो बाउंस बैक जरूर है मार्केट में 2 से 3 दिन का, लेकिन स्ट्रक्चर बहुत तेजी से टूटा है। तो अगले 2 से 3 महीने नेगेटिव बायस के साथ मिड कैप और स्मॉल कैप ट्रेड करेंगे तो पैसा बहुत हद तक लार्ज कैप्स में फ्लो करेगा। अब इनका सवाल है एसबीआई पे जो लार्ज कैप में आता है तो बैंकिंग में थोड़ी सी तेजी रहेगी, एसबीआई उसका बेनिफिशियरी रहेगा। बट अगर मेजर बेनिफिट उठाना है तो एसबीआई से फिलहाल एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा अपसाइड नहीं है। और मेटल सेक्टर अगले 6 से 8 महीने बहुत अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है, तो एसबीआई से एग्जिट करके इनको वीईडीएल में आना चाहिए, वहां 15 से 20% की अपसाइड इनको बहुत आराम से मिल जाएगी।
चलिए, तो यहाँ पर आपको निकलने की सलाह दी जा रही है अंशुल की तरफ से। हम आगे बढ़ेंगे। मेरे ख्याल से चंडीगढ़ से हमारे एक दर्शक फोन लाइन पर हैं, संदीप शर्मा। नमस्कार संदीप जी, गुड मॉर्निंग।
नमस्कार मैम, कैसे हो?
मैं बिल्कुल ठीक, आप बताएं क्या हालचाल?
बढ़िया, ऑल वेल, थैंक यू.
बताइए सर, आपने कौन सा स्टॉक खरीद रखा है, किस भाव पर?
मैम एक्चुअली मैंने आईएफसीआई और आईआरबी के शेयर लिए थे। उसमें मैंने हाँ उसमें मैंने जनवरी में प्रॉफिट भी कमाया।
IFCI कितनी? हम्म
लेकिन उसके बाद ऐसा डिक्लाइन हुआ कि मेरा काफ़ी मतलब लॉस हो गया उसमें।
हाँ। आपने आईएफसीआई कितने में लिया है?
तो मेरे को आईएफसीआई मैम लिया था 62 पे,
अच्छा।
लेकिन उसके बाद सर्किट लग गया, उसी दिन ही सर्किट लग गया और उसके बाद फिर ऐसा गिरता गया कि और आईआरबी के हैं मेरे पास 2000 शेयर
हाँ। आईआरबी के हैं कितने? कितने भाव पर?
at the rate of 67।
67। चलिए, यहाँ भी आपके बाइंग प्राइस से तो नीचे ही चल रहा है। तो अब मेरे ख्याल से आईएफसीआई में से तो आपको तुरंत निकलने की कोई रणनीति चाहिए होगी, बिकॉज यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टॉक जो है वो पिट चुका है। हाँ संदीप जी,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ प्लीज़।
आईआरबी में कितना आपका नज़रिया है लंबा?
उसमें रुक सकता हूँ तीन छः महीने।
हाँ, 3 से 6 महीने आप आईआरबी में रुक सकते हैं और आईएफसीआई में तो आपको शायद निकलने की रणनीति चाहिए होगी। ठीक है अंशुल, आपके पास आऊँगी सबसे पहले आईएफसीआई, क्योंकि यहाँ पर ये बहुत भारी घाटा फेस कर रहे हैं और लगातार हम देख रहे हैं कमज़ोरी की ट्रैजेक्टरी में है ये स्टॉक भी। अब बताइए, फिलहाल निकल ही जाएं?
देखिए कविता जी, आईएफसीआई अगर पिछले 25 ट्रेडिंग डेज देखें तो 25 ट्रेडिंग डे में 50% अपने हाई से करेक्ट हो चुका है, जो अपने आप में शो कर रहा है कि मिड कैप और स्मॉल कैप में कितनी वीकनेस आ गई है पिछले 10-12 दिन में, और स्पेशली जो प्रीवियस लीडर्स थे उनमें बहुत तेज पिटाई हो रही है। तो लोअर एंड पे है आईएफसीआई, बॉलिंगर बैंड के भी नीचे है डेली और वीकली दोनों में, तो यहाँ से लाइकलीहुड बाउंस बैक का ज़्यादा है। लोअर हाई की जो फॉर्मेशन थी वो 48 के आसपास थी, तो यहाँ से बाउंस बैक में 45 और 48 तक ये स्टॉक आ सकता है, बट वहां पे कंप्लीटली इस स्टॉक से एग्जिट कर लेना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट लेग में जब ये डाउन मूव स्टार्ट करेगा तो समवेयर अराउंड 27 से 30 इसका टारगेट आएगा। तो बाउंस बैक आ रहा है, प्रोबेबली एक हफ्ते रहेगा, 45 के आसपास आप एग्जिट प्लान कीजिए।
तो ये राय आईएफसीआई लिमिटेड पर आती हुई अंशुल जी की तरफ से और बाकी स्टॉक्स पर भी आपकी रणनीति बताई गई। चलिए अगली क्वेरी लेते हैं जो कि सोशल मीडिया के जरिए हमारे पास आई है। प्रियल हैं मुंबई से और इनका सवाल विवेक का आपसे आपके पास मैं आना चाहूंगा। गेल के इनके पास 100 शेयर हैं, इक्यानवे रुपए के भाव पे इन्होंने लिया हुआ है। अच्छे लेवल पे खरीदारी की है इन्होंने और मुनाफा भी यहां होता हुआ। बताइए प्रियल को गेल में आगे के लिए क्या नजरिया देंगे?
देखिए, इस स्टॉक को आपको रखना चाहिए और आगे चल के मुझे लगता है जो ऊर्जा सेक्टर है वापस यहाँ पे आपको गैस सेक्टर में ग्रोथ देखने को मिलेगी।
और गेल स्टॉक नीचे से काफी बढ़ चुका है, लेकिन आज भी अगर उसका वैल्यूएशन वगैरह देखो तो जितना ये होना चाहिए उतना है नहीं। और ऑलमोस्ट मतलब 200 तक जाके इसमें करेक्शन देखने को मिला है। मुझे लगता है कि स्लोली एंड स्टेडीली जैसे जैसे और अगर ये नीचे जाए तो आपको लेना चाहिए, और अगर आपके पास ऑलरेडी है तो इसको होल्ड करिए। देखिए गैस में थोड़ी सी दिक्कतें थी, सरकार जैसे आज ऑयल मार्केटिंग कंपनीज डाउन है, थोड़े दिन पहले गैसेस में कटौती की थी। आ, दो तीन कारण है, एक तो इलेक्शन भी है सर पे और बाकी ग्लोबली प्राइसेस थोड़े मंदे थे इसके लिए। तो मुझे लगता है कि स्टेबिलिटी यहाँ से आपको देखने को मिलेगी, होल्ड कीजिए। नवरत्न कंपनी है ये, और आगे चल के गैस का चाल चलन तो अच्छा ही रहने वाला है, तो होल्ड है।
ठीक, एक और इन्होंने यूट्यूब पर जो सवाल अपना भेजा है उसमें एक चीज और पूछी है कि क्या एवरेज करने की सलाह देंगे क्या?
एवरेज देखिए ये हाई से बहुत ज्यादा नीचे नहीं है, आप समझ लो कि 15% नीचे है, 200 तक गया था लगभग, और 170 आप अगर देखो तो करीबन 15% है। तो मैं एवरेज करना चाहूंगा इन केस ये 155 या 150 आए तो, तो वो रेट बहुत अच्छा होगा एवरेज के लिए। ये छोटे मोटे प्राइस फॉल पे एवरेज करना की सलाह जनरली मैंने।
ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ेंगे और जतिन का सवाल लेंगे। तो मध्य प्रदेश से उन्होंने सवाल भेजा है। पैनेसिया बायो इन्होंने 420 के रेट पर लिया हुआ है और अंशुल क्योंकि इन फ़ोन लाइन पर है नहीं तो पता नहीं कितना इनका नज़रिया है लंबा, लेकिन 420 और इनके बाइंग प्राइस से तो स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है। बताइए ऊपर जाने की कोई गुंजाइश है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं ऑलमोस्ट एक क्वार्टर से, हाँ जी, गिरावट की चपेट में, बताइए।
देखिए कविता जी, इसमें भी अगर मैं 49 डेज का प्राइस एक्शन देखूं तो 35% अपने हाई से टूट चुका है और lower high lower low daily और वीकली दोनों चार्ट पे बना है, प्रीवियस स्विंग लो भी टूटा है, तो ये स्टॉक कंप्लीटली एक डाउन ट्रेंड में आ चुका है। हालांकि वीकली और डेली दोनों पे बोलिंगर बैंड के लोअर एंड पे और majority small cap stocks Bollinger band के लोअर एंड पे, इसलिए सभी में बाउंस बैक आ रहा है, इसमें भी बाउंस बैक आएगा। 149 का लेवल है जहां पे मेजर रेसिस्टेंस होगा क्योंकि वहीं पे प्रीवियस लो बना था, तो जैसे ही बाउंस बैक में 149 के आसपास आता है वहां पे स्टॉक को एग्जिट कर लेना चाहिए क्योंकि स्विंग लो और 20 डे मूविंग एवरेज का कंफ्लुएंस आएगा और ये मेजर रेजिस्टेंस प्रूव होगा, तो 149 के पास एग्जिट कर लेना चाहिए और इनको लार्ज कैप में कैपिटल शिफ्ट करनी चाहिए क्योंकि अगले 4 से 6 महीने लार्ज कैप स्टॉक चलते हुए देखेंगे।
बिल्कुल, तो ये नजरिया आपके स्टॉक पर इस वक्त अंशुल जी की तरफ से आता हुआ।